हतनी की मौत पर फूटा बी टाउन सेलिप्स का गुस्सा एक एक कर सेलिप्स ने हतनी की मौत पर आक्शन लेने की मांगी पूजा भट का वह टूइट इस वक्त सुर्खियों में हैं जिसमें उन्होंने एक तरफ भगवान गरेश की पूजा और दूसरी तरफ हाथी को मारने को लेकर कुछ बात ही कहीं है केरल में एक प्रेग्नेंट हतनी को पठाकों से भरा अननास खिलाने की वज़ा हुई उसकी मौत में हर किसी को संकर के रख दिया है देश के कई आम लोगों और सेलिबरिटीज के साथ पूजा भट ने भी अब ऐसे कई गिनोंने काम को लेकर अपना गुस्सा जाहिर कर दिया है पूजा भट का यही ट्वीट इस वक्त चर्शा में है पूजा भट ने ठ्वीट पर इस जगहने अपरांथ करने वाले और ऐसे ही अन्य तरे के कर्म करने वाले लोगों के खिलाफ कुछ बाते कहीं है उन्होंने लिखा है हम भगवान गरेश्ड की पूजा करते हैं और हाथियों को मारते हैं और उनके साथ बुरा बरताफ करते हैं हम भगवान हनुमान की पूजा करते हैं और जन्जीरों में जकडे बंदरों को कर्तब करते हुए देखने में हमें बहुत मज़ा आता है हम देवियों की पूजा करते हैं और महिलाओं की ताकत पर नारास होते हैं उनके साथ दुर्विवार करते हैं, उन्हें अपाहिच कर देते हैं और कन्या भूण हत्या भी करते हैं इस वक्षिल मीडिया पर इस घटना को लेकर लोगों में काफी गुसा है तो वहीं बॉलिवुट सेलिब्रिटीज भी एक एकर अब अपना गुसा जाहिर कर रहे हैं अनुश्का शर्मा, अक्षे कुमार, रनदी भुड़ा, वरुंधवन, श्रद्धा कपूर, आलिया भट, टाइगर शौफ, दिशापाटनी समेट कई हस्तियों जोगी अनिमल वेलफेर को प्रमोट करते हैं सोशल मीडिया पर इंसेलेप्स ने नाराज़गी जाहिर की है और ये सारे सेलिब्रेटीज इस कुरूरता से पेहत हैरान है अनुश्का शर्मा ने अपने पोस्ट के जरिये कड़े कानूंगी मांग की है वही नड़ी फुड़ा ने ट्टर पर केरल के सीम से जरूरी आक्शन की मांग की है वही रिपोर्ट्स को पढ़कर हैरान शुद्धा कपूर ने ट्विट किया कैसे ये हो सकता है क्या लोगों में दिल नहीं है मेरा दिल तूट गया है अपरादियों को कड़े तरीके से डंड दिये जाने की जरूरत है आपको बता दें कि क्या था पूरा मामला पिछले दिनों केरल में कुछ लोगों ने बस मज़े लेने के लिए कुछ ऐसा क्रूर और हिंसक काम किया जिससे एक हतिनी की मौत हो गई और उसके पेट में पल रहा बच्चा भी मर गया इस थानी लोगों ने हतिनी को पटाकों से भागर एक अननास किला दिया था और जिससे उस हतिनी का मौ बूरी तरे से जख्मी हो गया था और पानी में घंटों खड़े रहकर अपनी मौत का ये हतिनी इंतजार करती रही ब्यूरो रिपोर्ट नव भारत टाइम्स